जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. आज की इस वीडियो में बात करेंगे भारतीय दोस्त आपकी थल सेना की यानी Indian आर्मी की एक न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो दोस्त वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, अगर आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपकी Indian आर्मी का एक नया रिक्रूटमेंट जो कि आपका दोस्त निकल के आ रहा है dssc के द्वारा, जिसमें आपकी ज़बरदस्त vacancy यहाँ पे मानी जा रही है दोस्त। Stenographer grade lower division clerk LDC, civil motor driver जो कि यहाँ पे सुखनी, fireman, cook, technical attendant, printing machine operator and multitasking staff, office and training. ये दोस्त आपके यहाँ पे रिक्रूटमेंट यानी आपका ये पोस्ट रहने वाला है। अगर आप यहाँ पे नए आए हो तो वीडियो को शेयर करने के साथ साथ दोस्त आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, तो आप टेलीग्राम पर जाकर दोस्त और आप इस भर्ती की जानकारी कहाँ से लेंगे इसके बारे में हम कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्त सबसे पहले हम ओवरव्यू देख लेते हैं कि आपकी vacancy का ओवरव्यू क्या रहेगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ऑर्गेनाइजेशन की तो आपका जो ऑर्गेनाइजेशन रहने वाला है वो रहेगा defence service staff college Indian army यहाँ पे आपका जो है रहने वाला है। अगर मैं बात करूँ पोस्ट नेम की तो वरियस ऑफ ग्रुप सी की बहुत सारी पोस्टों पे नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। अगर मैं बात करूँ एडवर्टाइजमेंट नंबर की तो ये जो आपका dssc recruitment 2023 रहने वाला है। वैकेंसीज की बात करें तो टोटल आपका 44 vacancy यहाँ पे आपकी निकाली गई है। जॉब लोकेशन की बात करें तो आपका यहाँ पे ऑल इंडिया जॉब लोकेशन रहने वाला है। डीएसएस का नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है जिसको हम देखने वाले हैं। मोड ऑफ अप्लाई की बात करें तो इसका मोड ऑफ अप्लाई ऑनलाइन रहेगा। कैटेगरी की बात कर लेते हैं तो dssc tamilnadu recruitment 2023 इसकी रहने वाली है। ऑफिशियल वेबसाइट जो है उसकी रहेगी D S S C dot G O V dot in, ये जो आपकी ऑफिशियली वेबसाइट पर भी जाकर जानकारी ले सकते हैं। अभी एप्लीकेशन को जो है दोस्त अपडेट फी को जो अपडेट नहीं किया गया है, तो इसको अपडेट कब किया जाएगा इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। S C S T P W D इनके रिगार्डिंग आपकी फ़ीस क्या रहेगी ये जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। उसके साथ ही यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं आपके जो मोड ऑफ पेमेंट रहेगा वो आपका यहाँ पे ऑनलाइन रहने वाला है। इसके साथ यहाँ पे एज लिमिट की बात कर लेता हूँ तो आपकी जो एज रहेगी वो दोस्त यहाँ पे 18 से 25 के साथ साथ दोस्त आपका यहाँ पे 18 से 27 जो कि हम इस जो है नीचे डिस्कस करने वाले हैं, पोस्ट के अकॉर्डिंग आपकी एज क्या रहेगी। इसके साथ ही यहाँ पे जो आपका एज जो काउंट किया जाएगा वो एज जो आपका काउंट होगा वो 16 सितंबर 2023 से ही आपका एज काउंट किया जाएगा।
इसके साथ ही दोस्त यहाँ पे अगर हम बात करें पोस्ट डिटेल्स की तो कितनी कितनी वैकेंसी आपकी निकल के आ रही है। दोस्तों स्टोर कीपर जो आपका सॉरी स्टेनोग्राफर जो ग्रेड सेकंड है, इसमें आपके टोटल चार वैकेंसी निकल के आ रहा है। लोअर डिवीज़न क्लर्क जिसके आपके टोटल सात वैकेंसी जिसे हम एलडीसी कहते हैं। इसके साथ ही अगर मैं बात करूँ दोस्त ड्राइवर की तो ड्राइवर का यहाँ पे जो वैकेंसी निकल के आ रहा है वो आपका पाँच वैकेंसी निकल के आ रहा है। सुकनी का एक वैकेंसी है। फायरमैन की बात कर लेते हैं तो फायरमैन का आपका टोटल सोलह वैकेंसी रहने वाला है। इसके साथ ही यहाँ पे दोस्त तीन वैकेंसी आपका कुक का रहेगा। इसके साथ टेक अटेंड, इसके साथ एमटीएस का जो वैकेंसी रहेगा वो सात वैकेंसी रहने वाली है। इसके साथ ही यहाँ पे टेक अटेंडेंट का केवल एक वैकेंसी पर नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। अगर मैं बात करूँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तो दोस्त अभी जो है इसका डिटेल नोटिफिकेशन आना बाकी है। तो जैसे ही डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो आपको इसकी जानकारी हमारी website study material A to Z dot in पर दे दी जाएगी। तो आप लगातार यहाँ पे विजिट करते रहिएगा दोस्त, और आपको सभी भर्तियों की अपडेट सबसे पहले सबसे फास्ट आपको जो है मिलती रहती है। तो गूगल में सर्च कर लीजिएगा study material A to Z. उसके बाद यहाँ पे जो है दोस्तों हम बात करते हैं थोड़ी शॉर्टली जो अपडेट्स की, तो आपका जो शॉर्ट में जो अपडेट आया है वो यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। अभी जो आपका शॉर्ट में अपडेट आया है दोस्तों, आपकी जो वैकेंसी रहेगी वो आपके स्टोर सॉरी स्टेनोग्राफर का ग्रेड सेकंड का जो है रिक्रूटमेंट रहने वाला है, जिसमें आपकी टोटल चार वैकेंसी है। यहाँ पे एज की बात कर लेते हैं तो 18 से लेकर 27 तक आपका एज रहने वाला है। इसी के साथ यहाँ पे बात कर लेते हैं आपकी सैलरी डिटेल्स की, कि आपका जो है सैलरी क्या रहेगा, क्योंकि काफ़ी बच्चों की कमेंट आती हैं कि सर इसकी सैलरी क्या रहेगी। तो इसका जो सैलरी रहने वाला है वो रहेगा पच्चीस हज़ार से लेकर आपका इक्यासी हज़ार तक आपका सैलरी रहने वाला है। इसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें आपकी एलडीसी की, तो आपका जो एलडीसी रहेगा जिसमें आपकी टोटल सात वैकेंसी है, इसकी जो आपकी एज रहेगी वो अट्ठारह से लेकर सत्ताईस साल तक रहने वाला है। इसके साथ ही मैं बात कर लेता हूँ आपकी सैलरी की, तो सैलरी रहेगा वो बीस हज़ार से लेकर आपका सैलरी तिरसठ हज़ार तक आपका सैलरी रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं तो आपके ड्राइवर की, तो ड्राइवर में टोटल पाँच वैकेंसी निकाली गई है। अट्ठारह से सत्ताईस अगर आपकी एज है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे आपकी जो सैलरी रहेगी वो उन्नीस हज़ार आपकी आठ सौ से लेकर दोस्त तिरसठ हज़ार दो सौ तक आपका सैलरी रहने वाला है। उसके साथ यहाँ पे बात कर लेता हूँ मैं सुकनी की। सुकनी की टोटल एक ही वैकेंसी आई है, अठारह से सत्ताईस तक आप अप्लाई कर सकते हैं। फायरमैन की बात करते हैं तो टोटल सोलह वैकेंसी निकल के आई है, अठारह से सत्ताईस साल अगर आपकी एज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इसका जो लेवल रहेगा वो लेवल टू रहने वाला है और इसकी सैलरी रहेगी बीस हज़ार से लेकर आपका तिरसठ हज़ार तक आपका सैलरी रहने वाला है। और इसके साथ ही जो आपके सैलरी का जो लेवल रहेगा वो लेवल टू यहाँ पे जो है रहने वाला है।
उसके बाद यहाँ पे अगर बात करें न्यू रिक्रूटमेंट की तो आपका कुक का रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है, जिसमें आपके टोटल तीन वैकेंसी निकाली गई है और आपका एज रहेगा अट्ठारह से पच्चीस साल। और इसके अंदर अगर हम बात करें तो सैलरी का तो सैलरी भी अच्छी खासी सैलरी रहती है। आपका उन्नीस हज़ार से लेकर आपको तिरसठ हज़ार तक बैंक में आपके आने वाले हैं। इसके साथ ही यहाँ पे मैं बात करूँ तो आपका टेक अटेंडेंट की जो कि एक वैकेंसी रहने वाली है, अठारह से पच्चीस आप अप्लाई कर सकते हो। सैलरी आपका जो है कम कर दिया गया है, अट्ठारह हज़ार से लेकर आपका सैलरी जो है उसमें छप्पन हज़ार तक रहने वाला है। इसके साथ ही यहाँ पे बात करते हैं आपकी एमटीएस की तो एमटीएस में आपकी टोटल सात वैकेंसी रहने वाली है। और अगर मैं बात करूँ इसमें सैलरी का तो अठारह हज़ार से लेकर आपका छप्पन हज़ार तक सैलरी रहने वाला है। अब मैं बात कर लेता हूँ सिलेक्शन प्रोसेस की तो आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो दोस्त आपका रिटन एग्जामिनेशन सबसे पहले कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद आपका स्किल टेस्ट कंडक्ट करवाया जाना है। जो कैंडिडेट रिटन एग्जाम को पास करने वाले हैं उसका डिटेल नोटिफिकेशन आने वाला है। डिटेल नोटिफिकेशन में आपकी एज के रिगार्डिंग पूरी जानकारी, सॉरी एज के बता रहा हूँ, वो आपकी एग्ज़ाम का जो डिटेल सिलेबस है उसके रिगार्डिंग जानकारी दी जाएगी। उसके साथ ही यहाँ पे मैं बात करूँ skill test, document verification, medical examination conduct करवाए जाने हैं। यहाँ पे बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट की। जो नोटिफिकेशन जो आपका रिलीज़ किया गया है वो उनतीस अगस्त 2023 को रिलीज़ कर दिया गया है। ऑनलाइन अप्लाई की बात कर लेते हैं तो आपका 2 सितंबर 2023 को आपका ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट किए जाएंगे। ऑनलाइन अप्लाई करने की जो अंतिम तारीख रहेगी वो आपकी 16 सितंबर 2023 आपकी यहाँ पे रहने वाली है। एडमिट कार्ड जो रिलीज़ किए जाएंगे उसकी रिगार्डिंग हम आपको अपडेट जल्दी करेंगे। उसके साथ यहाँ पे एग्जाम डेट होगी वो भी आपको जल्दी अपडेट करने वाले हैं। इसके साथ यहाँ पर अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो यहाँ पे अपना WhatsApp Group और टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना। WhatsApp Group का लिंक और टेलीग्राम का लिंक दोनों का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक दिया गया है। ऑनलाइन अप्लाई पे क्लिक करके सिंपली आप ऑनलाइन यहाँ से अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन की पूरी जानकारी आप यहाँ से ले सकते हैं। इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी जो है दोस्त आप लेने के लिए हमारी जो है गूगल में आप आ जाइएगा। गूगल में आप आने के बाद सिंपली आपको करना क्या होगा, सिंपली आपको गूगल में आने के बाद अपने चैनल का नाम सर्च कर लेना है, study material A to Z. या फिर आप क्या करेंगे दोस्त, इस भर्ती का नाम लिखेंगे। भर्ती का नाम क्या है, भर्ती आपको मैं बता देता हूँ, D S S C, D S S C recruitment. और उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको अपने चैनल का नाम लगा देना है आगे study material A to Z, तो जिससे आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। आप नोटिफिकेशन को यहाँ से Download कर लेना। मैं नोटिफिकेशन ऑलरेडी यहाँ पे जो है कि आपका प्रोवाइड करवा रखा है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन यहाँ से आपके सामने आ जाएगा दोस्त। तो मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो के साथ। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी आपको। और दोस्त यहाँ पे नोटिफिकेशन में आपको बिल्कुल रिफ्रेश हो रहा है, ये देखिए नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। नोटिफिकेशन आपका यहाँ पे ऑलरेडी पड़ा हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।